आगामी महरम पर्व को लेकर थारों में बैठक के शुरू हो गई है इसी करम में बेटमा पुलिस ने मुसलिन समुदाई के साथ शांती समीती की बैठक लिए इस बैठक के दौरान शांती समीती के सदस्यों ने मौरम त्योहार के असर पर त्योहार की गरीमा बनाये रखने और शांती पुन तरीके से पर्व मनाने को कहा साथी अधिकारियों को दिशा निर्देश दिये गए हैं कहा गया है कि ताजिये और अखारे अपने निर्दारित रूट से निकाले कोई उगदवी तत्व जुलूस में शामिल ना हो त्योहार के दौरान किसी भी इस्थिती में कानून विवस्ता नहीं बिगड़नी चाहिए और किसी की साम्प्रदाइक भावनाओं को ठेस ना पहु हो नहीं आगामी तेवर मौरम को लेके चर्चा की गई उनकी बिवस्ताव पर चर्चा की गई है मौरम के दोरान क्या-क्या इनके तेवार रहेंगे चलीब ताजिये कैसे रहेंगे उस दाफ्द से हम लोग ने अपनी माकूल पुलिस बिवस्ता लगाने के लिए लोगों द तिहारों को देखते हुए बेठक रखी गई ती जिसमें सभी लोग शामिल हुए हैं और कुछ बिंदू जो थे वो बताये गए थे कि महर्ण में किस प्रकार की जो रूट रहेगा उसमें क्या-क्या विवस्था हैं हमको करानी है और कब से कब तक यह रहेगा तो हमने जो चल पालिकाकी तरफ से लाई लगाई जाती है इश्टरा, उसकी मांग की है विद्वूत मंडल से जो तार नीचे लटके में उनको टाइट कराने की मांग इसी परकार से हर साल की तरहब हम मोहरां पर 돌ो जो मनाया जाता है हमारा इस परकार से सब हिल मिलकर मनाते हैं